हेलो बच्चों, मेरी पाठशाला में आपका स्वागत है। बच्चों, आज की पाठशाला में हम kaksha dusri विषय खेले करे सीखे, इसके अंतर्गत 1.6 स्वच्छता। स्वच्छता का अर्थ है सफाई। बच्चों, हमें अपने आसपास, अपने घर, अपने विद्यालय और अपने आसपास के परिसर को हमेशा साफ सुथरा रखना चाहिए। अगर वहाँ पर कूड़ा करकट इकट्ठा हो गया हो तो हमें क्या करना चाहिए? उसकी सफाई कर देनी चाहिए, है ना बच्चों? तो आज बच्चों हम स्वच्छता के ऊपर अधिक जानकारी प्राप्त करेंगे कि हमें कहाँ कहाँ की स्वच्छता कैसे कैसे करनी चाहिए। पहले हम चित्र देख लेते हैं। ये तो स्कूल का चित्र है, विद्यालय परिसर की स्वच्छता। ये क्या है? ये तो घर की स्वच्छता, घर के परिसर की स्वच्छता। ये क्या है? शौचालय की स्वच्छता, हाथ की स्वच्छता। और ये क्या है? आप लोग इसे पहचाने? ये कूड़ादान है। हमें अपने घर का कूड़ादान, जितना भी कूड़ा होता है, सब कूड़े को कूड़ेदान में डालना चाहिए। कूड़ेदान कूड़ेदान में भी बच्चों गीला कूड़ा, जो गीला कचरा होता है ना, उसको अलग डालना चाहिए और सूखा कचरा अलग डालना चाहिए। ये देखो यहाँ पे लिखा है गीला कूड़ा, मतलब गीला कचरा इस डब्बे में डालना है, और ये लिखा है सूखा कूड़ा, वो इस डब्बे में। चलो अब हम शुरू से पढ़ते हैं। अभी ये चित्र देखकर हमें क्या दिख रहा है? ये स्कूल है, है ना? और ये स्कूल के आगे का हमारा गार्डन है, हमारा परिसर है, विद्यालय का परिसर, जहाँ पर हम खेलते कूदते हैं। विद्यालय परिसर की स्वच्छता। बच्चों, हमें अपने स्कूल के विद्यालय के परिसर की, बच्चों विद्यालय मतलब स्कूल ही होता है, नहीं तो आप बोलोगे टीचर विद्यालय स्कूल दोनों बोल रही है। विद्यालय और स्कूल एक ही होता है, हम विद्यालय भी बोलते हैं, स्कूल भी बोलते हैं। तो ये देखो, ये बच्चे हैं अपने स्कूल के परिसर को साफ कर रहे हैं। दो लड़के पूरा झाड़ू मार रहे हैं और पूरे कूड़ा करकट को इकट्ठा कर रहे हैं। एक लड़की कूड़े को डिब्बे में भरती है और दूसरी लड़की उसे उठाकर लेकर जाती है।
है ना बच्चों? तो जैसे ये बच्चे अपने स्कूल के परिसर की सफ़ाई कर रहे हैं, वैसे हमें भी अपने स्कूल के परिसर की सफ़ाई करना चाहिए। बच्चों, सफ़ाई करने में ना आप ऐसे शर्मिंदगी महसूस मत करो, अरे कोई देखेगा तो क्या बोलेगा। नहीं बच्चों, अगर हम अच्छा काम कर रहे हैं तो कोई देखेगा तो कुछ नहीं। सफ़ाई करना तो बहुत अच्छी बात है, है ना? अगर सब हमारे आसपास का परिसर, हमारे विद्यालय का परिसर, हमारे घर का परिसर सब एकदम साफ स्वच्छ रहेगा तो बीमारियाँ नहीं फैलेंगी। अगर गंदगी रहेगी तो उस गंदगी में मच्छर आ जाएँगे, फिर मच्छर काटेंगे तो मलेरिया होगा, बीमारियाँ फैलेगी। तो कभी भी बच्चों, हमें अपने आसपास के सभी परिसर को हमेशा साफ सुथरा रखना चाहिए। अगर हमारा परिसर साफ सुथरा रहेगा तो वहाँ पे बीमारियाँ नहीं होंगी, बदबू नहीं आएगी, है ना? क्योंकि साफ सुथरा है। और जब हम साफ सुथरे परिसर में रहते हैं तो हमारा मन भी खुश रहता है। तो बच्चों, जैसे ये बच्चे अपने विद्यालय के परिसर की सफ़ाई कर रहे हैं, उसी प्रकार हमें भी अपने विद्यालय के परिसर की सफ़ाई करनी चाहिए। आगे देखते हैं घर घर के परिसर की स्वच्छता। बच्चों, आप विद्यालय के परिसर की तो हो गई, तो आप सोचोगे घर में तो मम्मी करेगी। मम्मी कितना करेगी बच्चों? हमें मम्मी को भी मदद करना चाहिए। मम्मी सब काम करेगी तो थक नहीं जाएगी, तो हमें अपनी मम्मी की मदद करनी चाहिए। हमें अगर हमारे घर में कहीं कूड़ा उड़ा हो तो हमें भी उसे उठाकर साफ कर देना चाहिए। जैसे कपड़े का कपाट हुआ तो आप भी तो मम्मी को मदद कर सकते हो ना। आप अगर अपने कपड़े घड़ी करके, देखो ये लड़की कितनी अच्छी है, अपने पूरे कपड़े को अच्छे से घड़ी करके कपाट में रख रही है। ये भी स्वच्छता है बच्चों। नहीं तो और बच्चे क्या करते, कपाट खोलते हैं, कपड़ा ठूस देते हैं, अंदर डाल देते हैं। नहीं, हमें हमारे जो कपड़े हैं हम उसे घड़ी करके इसमें रखेंगे। ये भी स्वच्छता हो गई है। स्वच्छता मतलब कचरा ही नहीं होता है बच्चों। हमारे सामान यहाँ वहाँ फैले रहते, आप स्कूल से जाते हो, बैग को यहाँ वहाँ फेंक देते हो, ये गलत है बच्चों। हमें सारा सामान अपने जितने, जैसे आपका शू है, आपके जो जूते हैं, तो जूते मुझे कहाँ रखे जाते हैं? शू रैक में, तो आप वहाँ पे रखिए। आपका बैग रखने का जगह कहाँ है? आप वहीं पे बैग रखिए। आपका यूनिफॉर्म ड्रेस जहाँ पे रखा जाता है वहीं पे रखिए। ऐसे नहीं कि आप निकाल के वहाँ यहाँ फेंक रहे हो, नहीं, ये गलत है। तो बच्चों, हमें अपने घर की स्वच्छता भी करनी चाहिए। जैसे बच्ची अपनी कपाट साफ कर रही है, ये लड़का कचरा झाड़ू मार के कचरा साफ कर रहा है, इसी प्रकार हमें भी अपने घर की सफ़ाई करते रहना चाहिए। मम्मी को मदद करनी चाहिए घर की सफ़ाई करने में।
फिर आता है शौचालय। आप बोलोगे, टीचर, हम शौचालय में क्या करें? क्या हम शौचालय की सफ़ाई करें? नहीं बच्चों, मैं आपको ये नहीं बोलती हूँ। लेकिन जब हम शौच के लिए जाते हैं ना तो उसके बाद आपका काम है ज़्यादा से ज़्यादा पानी वहाँ पे डाल दो, ताकि कोई भी गंदगी ना रहे वहाँ पे, क्योंकि गंदगी रहेगी तो उससे बीमारियाँ फैलेगी, है ना? तो हमें अपने शौचालय का अच्छे से सफ़ाई रखना चाहिए। जब हम शौच के लिए जाए, मल मूत्र त्याग करने के लिए जाए तो हमें ज़्यादा से ज़्यादा पानी डालकर साफ़ कर देना चाहिए। ठीक है? तो हमें अपने शौचालय की भी साफ़ सफ़ाई रखनी चाहिए, क्योंकि हम रोज़ हमें यहीं पे जाना रहता है। अगर हम गंदगी करके चले आएँगे तो वहाँ पे दोबारा कैसे जाएँगे? दोबारा तो हमें वहीं पे जाना है, इसलिए हमें उसकी भी सफ़ाई करनी चाहिए। ठीक है बच्चों? हाथ की स्वच्छता। बच्चों, जब आप परिसर साफ़ कर रहे हो, झाड़ू वाड़ू लगा रहे हो, या आप कहीं खेल कर आए हो और मम्मी आपको बोल रही है आके खाना खा लो, तो हमें क्या करना चाहिए? अपने हाथों को अच्छे से धोना चाहिए। हमें अपने हाथों की सफ़ाई रखनी चाहिए। बच्चों, सिर्फ़ हाथों की सफ़ाई नहीं रखनी चाहिए। आपके हाथ में नाखून होते हैं तो बहुत सारे बच्चों के ना नाखून बहुत बढ़ जाते हैं और वो काटते भी नहीं हैं। अगर आपके नाखून बढ़ जाएँगे और आप काटोगे नहीं तो जब आप खेलोगे या सफ़ाई करोगे तो उसमें गंदगी चली जाती है, मिट्टी चली जाती है। और अगर आपने हाथ की सफ़ाई नहीं किया और आपने खाना खा लिया तो सारी गंदगी आपके पेट में चली जाएगी। और जब गंदगी पेट में जाएगी तो क्या होगा बच्चों? पेट में दर्द होगा। पेट में दर्द होगा तो डॉक्टर अंकल के पास जाना पड़ेगा। और डॉक्टर अंकल तो इतनी लंबी सुई होती है ना, वो लगा देंगे। तो क्या आपको सुई लगाना अच्छा लगता है? मुझे तो नहीं अच्छा लगता है। तो हमें क्या करना चाहिए? समय समय पे अपने नाखून को काटते रहना चाहिए। आप लोग तो छोटे बच्चे हो, आप अपनी मम्मी को बोलिए, आपकी मम्मी अपने नाखून काट देगी। नाखून को, और बच्चों सिर्फ़ नाखून को नहीं, आपके जो बाल, बहुत बच्चों के बड़े बड़े बाल हो जाते हैं तो वो अच्छे नहीं लगते हैं बच्चों। तो समय समय पर अपने बालों को भी काट लेना चाहिए, बालों में कंघी करनी चाहिए। और सबसे इम्पोर्टेंट बात बच्चों, हमें रोज़ नहाना चाहिए।
अगर आप रोज़ नहीं नहाओगे तो आपके त्वचा की सफाई कैसे होगी शरीर की, है ना? तो हमें रोज़ नहाना चाहिए। हमें अपने शरीर के सारे अवयवों की सफाई अच्छे से करनी चाहिए, भले वो आँख हो, नाक हो, कान हो या हमारे टीथ हो। टीथ की भी सफाई करनी चाहिए। आपको बच्चों दिन में दो बार अपने दांतों को अच्छे से साफ करना चाहिए। एक तो सुबह जब हम सोकर उठते हैं और एक रात को जब हम सोने जाते, खाना वाना खा लेते हैं, फल खा लेते हैं, दूध पी लेते हैं और जब हम सोने जाते हैं उसके पहले भी हमें ब्रश करना चाहिए। अगर हम ब्रश नहीं करेंगे तो क्या होगा मालूम है? अगर कोई अन्न का कण हमारे दांत में अटका रहेगा, फिर उसमें कीड़े लग जाएंगे, फिर हमारा दांत दर्द होगा, है ना? तो उससे अच्छा तो हम ब्रश कर ले ताकि हमारे दांत में कीड़े ही ना लगे। ठीक है बच्चों, समय समय पे अपने नाखून भी काटो, क्योंकि नाखून के में गंदगी रहेगी, आप खाना खाओगे तो सब आपके अंदर जाएगा। तो बच्चों, हमें अपने शरीर की भी सफाई रखनी बहुत ज़रूरी है। ऐसे नहीं कि हमें बस अपने विद्यालय का परिसर साफ करना है, टीचर ने बोला है विद्यालय के परिसर की सफाई रखो, विद्यालय के परिसर की भी रखनी है। अपने घर के परिसर को साफ सुथरा रखने में अपने मम्मी पापा की मदद करनी चाहिए। हम जिस शौचालय में जाते हैं उधर भी हमें सफाई का ध्यान रखना चाहिए और अपने हाथों के, अपने शरीर के सारे अवयवों के हमें सफाई करनी चाहिए। और सबसे इम्पोर्टेंट बात बच्चों, आप लोग सफाई करोगे ये तो वेरी गुड, लेकिन सफाई करने के बाद ये जो कचरा है इसका क्या करोगे? अगर आप रास्ते में ही छोड़ दोगे तो ये फिर से फैल जाएगा, तो सफाई करने का तो कोई मतलब ही नहीं हुआ। तो हमें क्या करना चाहिए, सफाई करने के बाद ये जो कूड़ा इकट्ठा होता है उसे हमें कूड़ेदान में डालना चाहिए। बच्चों, आजकल दो प्रकार का कूड़ेदान होता है। एक कूड़ेदान में हम सूखा कचरा डालते हैं। सूखे कचरे में आता है जैसे आप चॉकलेट खाते हो, बिस्किट खाते हो, उसकी जो ऊपर के रैपर रहते हैं ना पन्नी, वो डालने का। और जो हम भाजी लेके आते तो जो पन्नी मिलती है ना वो सब डाल सकते हैं हम। कागज वो डाल दीजिए, ये सब सूखे कचरे में। गीले कचरे में जो मम्मी भाजी काटती है या बहुत बच्चे खाने में थाली में खाना परोसते हैं तो पूरा नहीं खाते हैं और जो बच जाता है उसको कूड़ेदान में डाल देते हैं, तो वो हमें गीला कचरे में डालना चाहिए। वैसे हमें कोशिश यही करना चाहिए, आप अपनी थाली में उतना ही खाना लो जितना आप उसे खा सको। हमें अन्न का एक भी दाना बर्बाद नहीं करना चाहिए। बच्चों, हमारे देश में बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिन्हें खाना भी नहीं मिलता है।
हमें खाना खाते समय भगवान को धन्यवाद देना चाहिए कि हमें इतने अच्छे से खाना मिल रहा है। बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जो भूखे पेट सो जाते हैं, उन्हें खाना भी नहीं मिलता है। तो बच्चों, आप कोशिश करिए कि आप अन्न का एक दाना भी बर्बाद ना करो। आप उतना ही खाना लो जितना आप खा सकते हो। ठीक है बच्चों? तो इसमें गीला कचरा रहेगा बच्चों, इसमें सूखा कचरा रहेगा। और कभी भी कचरा यहाँ वहाँ मत फेंको, उसे कूड़ेदान में ही फेंको। ये कूड़ादान ना बच्चा हर जगह जगह पे रखा रहता है। तो यहाँ वहाँ रोड पे हम कुछ फेंक देते हैं तो गंदगी फैल जाती है, वो अच्छा नहीं दिखता है। तो हमें कूड़ेदान का हमेशा उपयोग करना चाहिए। जो भी कूड़ा हो उसे कूड़ेदान में फेंक दो। तो बच्चों, आज की पाठशाला में हमने क्या सीखा? हमें अपने विद्यालय और परिसर की सफ़ाई करनी चाहिए। अपने घर के परिसर की सफ़ाई करने में अपने मम्मी की मदद करनी चाहिए। हम जिस शौचालय में जाते हैं, उसकी भी साफ़ सफ़ाई में का ध्यान रखना चाहिए। और इन सब के साथ साथ हमें अपने शरीर के सारे अवयव, आँख, नाक, कान, दांत, जीभ। हाँ बच्चों, बहुत इम्पोर्टेंट बात। बहुत लोग ना अपनी जीभ को साफ़ नहीं करते, अपने टंग को साफ़ नहीं करते। अपनी जीभ को साफ़ करने के लिए टंग क्लीनर आता है, उससे अपनी जीभ को आप पूरा साफ़ करिए रोज बच्चों। सब लोग वो दांत ब्रश तो कर लेते हैं, लेकिन अपनी टंग को कोई भी साफ़ नहीं करता है। हमें उसे भी करना चाहिए, अपनी जीभ की भी सफ़ाई करते रहना चाहिए रोज, है ना? तो हमें अपने संपूर्ण शरीर की सफ़ाई अच्छे से करनी चाहिए और जो भी कूड़ा इकट्ठा होता है, उसे हमें अपने कूड़ेदान में ही डालना चाहिए। अब इसके साथ साथ बच्चों, आज हम एक और लेसन पढ़ेंगे। 1.7 शरीर के अंग। निम्न क्रियाओं में किन अंगों का उपयोग हो रहा है बताओ। अभी देखो, जैसे ये बच्चा है, ये बच्चे के हाथ में क्या है? बॉल है, गेंद है है ना? तो गेंद का उपयोग वो किस अंग का उपयोग कर रहा है? उसने गेंद लिया है, वो जो क्रिया कर रहा है उसमें उसके शरीर के कौन सा भाग, कौन सा अंग का उपयोग कर रहा है? तो देखो, हाथ का उपयोग कर रहा है ना, हाथ में बॉल पकड़ा है और उसे वो फेंक रहा है। तो किसका उपयोग कर रहा है? शरीर के कौन से अंग का उपयोग कर रहा है? हाथ का उपयोग कर रहा है, है ना?
अभी देखो ये चित्र क्या है? ऊपर की वस्तु उठाना, ऊपर वस्तु रखी है तो क्या हम पैर से उठाएँगे कि हम अपने सर से उठाएँगे? गलत, हम अपने हाथों से उठाएँगे। तो ये पुस्तक उठाने के लिए, ये वस्तु उठाने के लिए वो किसका उपयोग कर रहा है? कौन से अंग का उपयोग कर रहा है बच्चों? वो अपने हाथ का उपयोग कर रहा है। हाथ से देखो उसने पुस्तक पकड़ी है ना, जो भी वस्तु हो, पुस्तक हो, कार्ड हो, कुछ भी हो, तो किससे पकड़ रहा है? हाथ से। हम पैर से पकड़ सकते हैं? नहीं पकड़ सकते हैं। तो वस्तु उठाने में किसकी सहायता ले रहा है? कौन से अंग की? है देखो हाथ। गेंद फेंकने में कौन से अंग की सहायता ले रहा है? हाथ। देखो हाथ से पकड़ा है, है ना। आगे देखते हैं। चलना। जब हम चलते हैं तो हम शरीर के कौन से अंग का उपयोग करते हैं? पैर का। हम हाथ से चलते हैं? नहीं। हम सर से चलते हैं? नहीं। हम किससे चलते हैं? अपने दोनों पैरों के सहारे हम चलते हैं। चलने के लिए हम किसका उपयोग करते हैं? पैर का। नीचे रखी वस्तु उठाना। नीचे रखी हुई वस्तु को उठाने में आपको कैसे लगेगा? किससे उठाओगे? हाथ से उठाओगे। और जब हम कोई वस्तु उठाते हैं ना बच्चों वजनदार, तो हमारे शोल्डर के पास जो मांस है, वो मांस है ना, उसमें खिंचाव आता है। हमारी मांसपेशियों में ना खिंचाव आता है, हमें मालूम पड़ता है अरे हम उठा रहे हैं। हमारे शोल्डर पे मांसपेशियों में खिंचाव महसूस होता है, हलचल मालूम होती है। और मैं बताऊं बच्चों, जब आप टीवी देखते हो तो आप अपने शरीर के कौन से अंग का उपयोग करते हो? हाथ का करते हो कि आँख का करते हो कि नाक का करते हो? हाथ का करते हैं। गलत, मैं गलत बोल रही हूँ। आप बोलो टीचर आप गलत बोल रहे हो। टीवी देखते समय हम अपनी आँखों का उपयोग करते हैं। किसका उपयोग करते हैं? आँखों का, है ना। हम आँखों से ही हम टीवी देखते हैं, आँखों से हमें पता चलता है कौन आ रहा है, कौन जा रहा है। और अगर मम्मी घर में पकौड़े बना रही है, वड़ा पाव बना रही है या मोमोज बना रही है, तो हमें कैसे मालूम पड़ता है? नाक से, क्योंकि उसकी खुशबू आती है ना, तो हम सूंघते हैं, हाँ आज मम्मी वड़ा बना रही है या मम्मी भजिया बना रही है। तो हमें खुशबू किससे पता चलती है? नाक से पता चलती है, है ना। तो बच्चों आज की पाठशाला में हमने क्या किया?
हम कौन सी क्रिया कौन से अंग से करते हैं, हम उस अंग का नाम बता रहे। जैसे बॉल फेंकना, हम हाथों का उपयोग करते हैं। ऊपर रखी हुई वस्तु उठाने में हम हाथ का उपयोग कर रहे हैं। चलने में हम पैर का उपयोग कर रहे हैं। नीचे रखी हुई वस्तु को उठाने के लिए हम हाथ का उपयोग कर रहे हैं। तो बच्चों, आज की हमारी पाठशाला यहीं पे समाप्त होती है। अगली पाठशाला में हम कल फिर मिलेंगे। अगर आप मेरे पाठशाला में नए हो तो मेरे पाठशाला को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, कमेंट करिए और अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए ताकि मेरी पाठशाला का लाभ सभी बच्चे ले सके। जैसे आप पढ़ाई करते हो वैसे वो भी पढ़ाई करे। ठीक है बच्चों। बच्चों, अगर आप मेरी पाठशाला से आपको कुछ लाभ मिलता है तो आप मेरी पाठशाला को सब्सक्राइब करिए। ठीक है बच्चों, तो अगली पाठशाला में हम कल फिर मिलते हैं। तब तक के लिए बाय बाय बच्चों।